हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं रात का रक्षक डोगा की एक रोमांचक कॉमिक्स Mrityudata. चलिए शुरू करते हैं। Mrityudata. कंप्यूटर के युग में आज कोई भी बात संभव है, यह बात शशांक ने साबित कर दिखाई है। शशांक हमारे स्कूल का एक ब्रिलियंट कंप्यूटर छात्र है। बाज किसी चमकती शशांक की आंखों में। इसने एक ऐसा प्रोग्राम तैयार किया है जिसका नाम इसने एम बी रखा है, अर्थात मिस्ट्री बस्टर, जिसका अर्थ है नकाब उठाने वाला, यानी भंडा फोड़ने वाला, या यूं कहूं कि ढोल की पोल खोलने वाला। यस सर, कोई व्यक्ति कितने ही पर्दों में क्यों ना छिपा हो, इस प्रोग्राम द्वारा उसे पहचाना जा सकता है। वेरी गुड शशांक, बड़ी बात यह है कि तुमने इस प्रोग्राम को पूरी तरह अपनी अकल से तैयार किया है और यह है तुम्हारी मेहनत का इनाम। प्रोग्राम खत्म होने के बाद कॉन्ग्रेचुलेशन शशांक, मैं तुम्हारे इस प्रोग्राम की चर्चा अपने पापा से करूंगी, वो जरूर इसे अपने अखबार में छापेंगे। Thank you. तुम्हारे इस प्रोग्राम का फ़ायदा क्या है? मैं विश्व के बड़े बड़े सुपरमैनों को बेनकाब करूंगा। सबसे पहला नंबर है डोगा का, क्योंकि उसका कार्यस्थल मुंबई है। उसके कुत्ते जैसे मास्क के नीचे किसका चेहरा है यह मैं सबको बताऊंगा अपने इस प्रोग्राम की बदौलत। शशांक स्कूल के गेट से निकलकर आगे बढ़ा ही था कि हेलो शशांक, तुम्हारा घर मेरे रास्ते में पड़ता है, आ जाओ, आज मैं तुम्हें लिफ्ट दे देता हूँ। वैसे भी आज बेस्ट स्टूडेंट का अवार्ड देने का कार्यक्रम थोड़ा लंबा होने से रात भी हो गई है। शशांक मना नहीं कर सका। Thank you for lift sir. You are welcome Shashank. दरअसल तुमने जो प्रोग्राम बनाया है उसने मुझे बहुत इंप्रेस किया है शशांक। आज जुर्म के सफ़ेद पोश ठेकेदारों को बेनकाब करना बहुत मुश्किल हो गया है। जुर्म दीपक की तरह इस समाज को खाए जा रहा है। जुर्म होता देखकर भी आज लोग आंखें बंद करके गुजर जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। जुर्म करने से बड़ा जुर्म सहना और मूर्ख दर्शक बने उसे देखते रहना है। जुर्म तब बढ़ता है जब जुर्म से लेह लोहा लेने वाले हाथ मिट्टी हो जाए। अपराध तब बढ़ता है जब कानून के लंबे हाथ नाकाम हो जाए। आंखें खुली रहे, कान चौकस रहे तो कोई भी जुर्म को रोक सकता है, कोई भी मुजरिम को दबोच सकता है। ए ए रुको। उस वक्त किसी चेतावनी का कोई मतलब नहीं था। उस प्रहार के बाद हत्यारे की आंखों में जैसे खून उतर आया था। पागल कुत्ते की तरह गुर्राते हुए वह उस पर झपट पड़ा था।
बैंडेज किलर मृत्युदाता सामने हो तो वार पीठ पर नहीं, सिर पर करना चाहिए। ठाक, उफ, क्योंकि दुश्मन ज़िंदा बच जाए तो वो और ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। हुम्फ, दुश्मन की सांसों के रास्तों पर मौत के बैरियर लगा देना ही मृत्युदाता का काम है। शशांक के लिए अब कार की सीट पर बैठे रहना दूभर था। मैं पीठ पर वार नहीं करूँगा हत्यारे, सिर पर वार करूँगा मैं। और तुम्हारा वार मृत्युदाता चलने नहीं देगा बच्चे। धाड़, आ, तभी आग सी लपलपाई। मेरे वारों को तू रोक नहीं पाएगा मृत्युदाता। हत्यारों को खत्म करने ही निकलता है डोगा। धाए, डोगा अब इसे जाने नहीं देगा। प्रिंसिपल साहब का दम घुट रहा है। मुझे फ़ौरन उनके मुँह व नाक पर कसी बैंडेज को उतारना होगा, क्योंकि हत्यारे मृत्युदाता ने उनके हाथ भी पीछे की तरफ़ बैंडेज से बाँध दिए हैं। इधर डोगा का वार बेकार चला गया था। ओह, छाती पर बुलेट प्रूफ पहन रखी है, लेकिन तेरी खोपड़ी पर ऐसा कोई कवच नहीं है जो मेरी गोली को रोक सके। ओह, यह क्या? खचा। मेरी खोपड़ी को कवच की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि मेरी खोपड़ी मेरे बच निकलने के आइडिया पैदा करती है डोगा। धाड़। और दुश्मन की ज़िंदगी के रास्ते ब्लॉक। मृत्युदाता ने डोगा की नाक व मुँह पर बैंडेज इतना कसकर लपेटा था कि डोगा को भी अपनी साँसें पल भर में ही रुकती नज़र आई। मुझे फ़ौरन इन बैंडेज को अपने चेहरे से हटाना होगा। उफ, अगर मेरे चेहरे पर मास्क न चढ़ा होता तो पलकों से शक्तिशाली एडहेसिव लगे ये बैंडेज उतारना बड़ी तकलीफदायक होता। एडहेसिव यानी शक्तिशाली गोंद। मृत्युदाता कहाँ गया? वहाँ सिर्फ़ अपनी धूल छोड़ गया था मृत्युदाता। मैं हमेशा सोचता हूँ कि मास्क के नीचे इसकी सूरत कैसी होगी। मैंने भी डोगा के बारे में काफ़ी सुना है, मगर आज देखा पहली बार है। डोगा मानवता का चौकीदार, अपराधी जिसके नाम से थरथराते हैं। इसका तो मैं भी फ़ैन हूँ। कभी कभी इसके बारे में जानने की बहुत इच्छा होती है कि ये कौन है, क्या है। आज इससे ज़रूर मिलूँगा। सर, जबकि अपना काम खत्म करके चला, चल पड़ा था डोगा। मृत्युदाता के हाथों मरने वाला ये पहला भिखारी नहीं है। इससे पहले भी कई भिखारी उस हत्यारे के हाथों इस तरह की मौत का शिकार हो चुके हैं। भिखारियों की हत्याएँ मृत्युदाता क्यों कर रहा है? ठहरो डोगा, आगे बढ़ता डोगा प्रिंसिपल की पुकार पर ठिठक गया था। डोगा की प्रश्नवाचक सी बनी निगाहों की ओर देखते प्रिंसिपल साहब बेखौफ होकर बोले, डोगा, मैं ग्रीनफील्ड पब्लिक स्कूल में प्रिंसिपल हूँ। बहुत नाम सुना है तुम्हारा। कब से इच्छा है तुम्हें नज़दीक से जानने की। मैं तुम्हारी सूरत देखना चाहता हूँ डोगा।
डोगा देखता रह गया उन्हें। अपने प्रति उनकी भावनाओं को अच्छी तरह समझ रहा था डोगा, इसलिए पूछा, क्यों? क्योंकि कोई अगर किसी का फ़ैन हो तो उसे कम से कम उसकी सूरत का तो पता होना चाहिए। आप डोगा के फ़ैन हैं, मेरी उस सूरत के नहीं, और डोगा को आप देख ही चुके हैं। सॉरी सर, निराश मत हो सर, डोगा की सूरत मैं आपको दिखाऊँगा अपने मिस्ट्री बस्टर प्रोग्राम से उसे बेनकाब करके। इधर शायद गोली चलने के बाद आसपास की इमारत से किसी ने पुलिस को फ़ोन कर दिया था, जिसका परिणाम थी वहाँ पहुँचती पुलिस कंट्रोल रूम और एंबुलेंस की गाड़ियाँ। वू वू वू। पुलिस? किसी को नहीं पता था कि उस वक्त घटनास्थल से वापस लौटते शशांक के किशोर मस्तिष्क में कैसी खलबली मचने लगी थी। तुम्हारी सूरत अब जल्दी ही सबके सामने होगी डोगा। कंप्यूटर में और बहुत जल्दी, क्योंकि आज मैं तुम्हारे बारे में पूरी जानकारी का डेटा कंप्यूटर में फ़ीड कर दूँगा, जिसे पढ़ने के बाद मेरा एमबी प्रोग्राम अपना निष्कर्ष देगा। शशांक के हाथ बड़ी तेज़ी के साथ कीबोर्ड पर चल रहे थे। जल्दी ही शशांक की आँखों में एक विशिष्ट चमक नज़र आने लगी। डोगा के जिस्म की बनावट यह संकेत देती है कि वह नियमित बॉडी बिल्डिंग एक्सरसाइज करता है, अतः उसे किसी जिम का सदस्य होना चाहिए। जिम में जाकर नियमित व्यायाम करने वाले सदस्यों की सूची एंटर करें। इसके लिए मुझे महानगर के सभी जिमों का चक्कर लगाना होगा, मगर उससे पहले मुझे जिम एसोसिएशन से यह पता लगाना होगा कि मुंबई में ऐसे कितने जिम कार्यरत हैं और थोड़ी ही देर में उन सभी जिमों की लिस्ट हाथ में लिए शशांक अपने कक्ष से बाहर निकल रहा था। आ रहा हूँ डोगा, जल्द ही आ रहा हूँ मैं तुम्हारे असली चेहरे के पास। भीख मांगना एक नैतिक अपराध ही नहीं, बल्कि कानूनन भी अपराध है। भीख मांगते पकड़े गए भिखारियों को रखने के लिए ही बनाए गए हैं भिक्षु गृह, जहाँ ऐसे लोगों को रोज़गार के साधन उपलब्ध कराकर उन्हें सुधारा जाता है। मगर फिर भी जिन्हें भीख मांगने, भीख मांगकर ही खाने की आदत पड़ चुकी है, उन्हें ऐसे भिक्षु गृह जेल ही दिखाई पड़ते हैं। इस जेल की कैद से आज़ाद होने के लिए जिनके पंख फड़फड़ाते ही रहते हैं, बस इस ग्रिल का यह आखिरी पैंच काटना रह गया है। उसके बाद ग्रिल एक हल्के धक्के से पीछे को जा गिरेगी और आवाज़ भी ना होगी, क्योंकि दूसरी ओर की ज़मीन बेहद कच्ची है। भिक्षु गृह के उस कक्ष में मौजूद 25 भिखारी उस वक्त फरारी के लिए बिल्कुल तैयार थे। जल्दी करो, निकलो बाहर, मगर खामोश, जरा भी आहट ना हो, वरना इस बार भिक्षु गृह नहीं, जेल जाना पड़ेगा।
मगर किस्मत उन्हें कहाँ ले जाने वाली थी, यह कोई नहीं जानता था। फटाक! आँसू गैस के उस गोले के फटते ही भगोड़े भिखारियों की आँखों में जैसे मिर्चें झोंक दी गई हो। आह, मेरी आँखें अचानक जलने लगी है। उफ, ऐसा लग रहा है जैसे आँखों में मिर्चें पड़ गई हैं। मेरी भी आँखें जलन के मारे नहीं खुल पा रही। मौत वहाँ उनकी आँखें सदा के लिए बंद करने के लिए आ पहुँची थी, मृत्युदाता के रूप में। अब तुम्हारी आँखें कभी नहीं खुलेगी, क्योंकि मृत्युदाता इन्हें कफन पहना देगा। अब हुम्फ, इधर भी देख मृत्युदाता, तुझे कफन पहनाने डोगा आया है। ऊ ऊ। डोगा की शक्तिशाली ठोकर से बैंडेज किलर के होठ रक्त उगल बैठे थे। हुम्फ। उसका सीना चाक करने के लिए उठ गई डोगा की गन, मगर ओह, यह क्या, मेरी आँखें क्यों जलने लगी? यहाँ तो आँसू गैस फैली हुई है। मगर उसका दुर्भाग्य की उसी वक्त वह भिखारी भी बुरी तरह से उससे आ टकराया। इस भिखारी का दम घुट रहा है और यह बैंडेज मुँह से उतरवाना चाहता है। हूँ ऊ ऊ। डोगा ने आँखें खुली रखने का प्रयास करते हुए कबूतर की तरह से तड़पड़ाते उस भिखारी के मुँह पर जकड़ी बैंडेज की ओर हाथ बढ़ाया ही था कि ओह, ये क्या? मृत्युदाता ने तो मुझे इस भिखारी के साथ ही चिपका दिया और मेरी गन भी अब हम दोनों के बीच में ही फंस गई है। अब मैं तब तक इसका प्रयोग नहीं कर सकता जब तक कि इस कैद से न छूट जाऊँ। सपाक! मगर पहले इस भिखारी के मुँह से बैंडेज हटाना भी ज़रूरी। अरे, ये तो दम घुटने से मर गया। एक लाश से बन चुका था डोगा। मृत्युदाता ने उसकी तरफ़ एक और स्टिकी बैंड उछाल मार, उछाली, मगर डोगा ने फ़ौरन ही सिर को झुका लिया। अन्यथा उसका चेहरा भी लाश के चेहरे के साथ जुड़ जाता। डोगा आँखों को भी ज़बरदस्त जलन के कारण खुली रख पाना मुश्किल हो रहा है। स्पा! मृत्युदाता की उस शक्तिशाली ठोकर से लाश सहित उछल गया डोगा। डोगा, जब तक तू इस कैद से छूटेगा, तब तक मैं यहाँ कई भिखारियों को मौत देकर जा चुका होऊँगा। ताड़! मुझे, तुझे मेरा चैलेंज है, रोक सके तो रोक, ना रोक पाया तब फिर मैं तेरी सांसों को रोकूँगा। मुझे चाकू निकालकर बैंडेज के इस मज़बूत बंधन को अपने दोनों तरफ़ से काटना होगा, जिसके बाद कम से कम ये लाश तो मुझसे अलग हो जाएगी। और तब तक डोगा की आँखें नीर से इतनी लबालब भर चुकी थी कि वह उठकर आगे बढ़ा तो राह में पड़ी उस भिखारी की लाश से टकरा गया। उफ, एक और लाश। डोगा को म्यूनिसिपैलिटी के उस नल की मदद लेनी ही पड़ी। एक बार फिर मुझे डोज देकर निकल गया मृत्युदाता। छपाक।
आँखों की सफ़ाई के बाद जो दृश्य उसके सामने आया, उसे देखकर उसके जबड़े सख्ती के साथ भिजते चले गए। एक साथ आठ भिखारियों को दम घोटकर मारने में वह हत्यारा सफल हो गया। मुझे उस कैद से छूटते देख मृत्युदाता फरार हो गया होगा। हत्यारे को अगर मेरा खौफ ना होता तो शायद ये सब भी लाशों में बदले पड़े होते। मगर इतने भिखारी एक साथ यहाँ कहाँ से आ गए? शायद ये सब भिक्षु गृह से फरार हुए होंगे। इन्हें वापस वहीं पहुंचाना होगा। उधर शशांक द्वारा एकत्रित की गई जानकारी के आधार पर उसका एमबी प्रोग्राम अपने निष्कर्ष लगातार दे रहा था। लेवल टू, कुल तीन हज़ार बॉडी बिल्डर्स में से उन बॉडी बिल्डर्स के नाम निकाल दे जो कि शौकिया सीखने आते हैं या न्यू कमर्स है या बॉडी बिल्डिंग के ज़रिए फ़िल्मों में अपना भाग्य आजमा रहे हैं। बाकी बचे व्यक्तियों में से ही एक डोगा होना चाहिए। बाकी बचे बॉडी बिल्डर्स 300। आप लेवल तीन के निष्कर्ष पर जाएँ। लेवल थ्री, डोगा का कद छह फीट से ज़्यादा है, अतः लिस्ट में से उन व्यक्तियों के नाम काट दे जिनका कद छह फीट या उससे कम है। बाकी बचे बॉडी बिल्डर्स की संख्या तिरपन। इन तिरपन में से भी डोगा कौन है यह मुझे जल्दी ही पता लग जाने वाला है, क्योंकि उसकी एक विशेषता और मैंने कंप्यूटर में फ़ीड कर दी है। निष्कर्ष लेवल चार, एमबी प्रोग्राम। डोगा अपने चेहरे पर कुत्ते का मास्क धारण करता है और कुत्तों को अपने काम के लिए इस्तेमाल करता है। अतः उन लोगों के नाम इस लिस्ट में से काट दो जिनके पास कुत्ते नहीं है या जिन्हें कुत्तों से घृणा है। Delete proceed, move to level five. Shashank की आँखों में चमक बढ़ती ही जा रही थी। इधर जिम में सूरज, क्या बात है अदरक चाचा, ये खबर पढ़ो। तब तक सूरज अपना व्यायाम पूरा कर चुका था। सूरज खबर पढ़कर इतना नहीं चौंका जितना अखबार में छपी उस फ़ोटो को देखकर चौंका था। अरे ये तो वही लड़का है शशांक, जिसे डोगा ने मृत्युदाता के खूनी पंजों में फंसने से बचाया था। नव भारत समाचार, शशांक का एमबी प्रोग्राम अर्थात मिस्ट्री बस्टर प्रोग्राम करेगा डोगा के चेहरे को बेनकाब। मुंबई के छह फीट से ऊँचे लोगों पर डोगा होने का शशांक का दावा। सूरज, शायद तुम इस समाचार को लेकर गंभीर नहीं हो। आप भी चिंता क्यों करते हैं अदरक चाचा? अगर वो ऐसे किसी प्रोग्राम पर काम कर भी रहा है तो भी उसकी लिस्ट में अकेला मेरा नाम नहीं है। पूरी मुंबई में न जाने कितने ऐसे लोग होंगे जिनका कद छह फीट से ज़्यादा होगा। अमिताभ बच्चन भी है, वह इससे आगे नहीं बढ़ पाएगा। मगर लड़का तो आगे बढ़ चुका था। तुम? यस सर, तुम तो वही हो जिसकी तस्वीर आज अखबार में छपी है, जो डोगा को बेनकाब करने वाला है।
क्या तुम्हारी तलाश कुछ और आगे बढ़ी बेटे? कुछ नहीं सर, काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुकी है। डोगा कुत्ते का मास्क पहनता है, उनका इस्तेमाल करता है। छह फीट से ऊँचे कद के उन तिरपन लोगों में से मैं पैंतीस ऐसे आदमी ढूँढने में कामयाब हो गया हूँ, जिनका संबंध या लगाव कुत्तों से बहुत ज़्यादा है। छत्तीसवें आप हैं सूरज सर। मैं, मैं शशांक के उन शब्दों के साथ ही जैसे मुंबई की सारी इमारतों का मलबा धाड़ धाड़ कर उसी पर आ गिरा था। विचित्र ढंग से मुस्कुरा रहा था शशांक। हाँ सूरज सर, आप भी हो सकते हैं डोगा, क्योंकि आप कुत्तों को बहुत पसंद करते हैं। बेटा सूरज, बाँध ले अब तू मुंबई से अपना बोरिया बिस्तर, ये लड़का तो गुरु निकला। भोचक्का खड़ा था सूरज, हक्के बक्के रह गए थे अदरक चाचा। मगर तुम्हें डोगा को बेनकाब करके क्या फ़ायदा होगा? मैं भी हज़ारों लोगों की तरह डोगा का फ़ैन हूँ। मैं भी हज़ारों लोगों की तरह उसकी असली सूरत देखना चाहता हूँ। अच्छा अंकल, ज़रूरत पड़ी तो फिर मिलेंगे। अदरक चाचा, डूब गई लुटिया। मुझे इस लड़के से फ़ौरन डोगा बनकर मिलना पड़ेगा, वरना ये लड़का ज़रूर किसी मुसीबत में फंसेगा और मुझे तो फंसाएगा ही। मुसीबत उसी रात अपने पांव शशांक के घर की ओर बढ़ा चुकी थी। आज वह घर पर अकेला है। मैं पता कर चुका हूं कि उसके पापा बिजनेस टूर बिजनेस टूर पर शहर से बाहर गए हैं। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक्स जारी है अगले भाग में भी। मिलते हैं इसी कॉमिक्स के अगले और अंतिम भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।